नमस्कार, Tibettv के दर्शकों को साप्ताहिक हिंदी समाचार प्रसारण में स्वागत करता हूं। आपके साथ मैं हूं तेंजिन पेलजोर। देखिए इस सप्ताह के प्रमुख खबर। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन द्वारा कांगड़ा जिला कोविड 19 राहत कोष में योगदान। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay द्वारा कोविड 19 महामारी में निस्वार्थ सेवा कर रहे सभी स्वस्थ कर्मियों की प्रशंसा। चीन द्वारा तिब्बत के राजधानी ल्हासा में कोरोना महामारी पर प्रतिबंध हटाए जाने से तिब्बती चिंतित। चीन को संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद के पैनल में शामिल करने पर तिब्बती प्रशासन का बयान। Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay ने श्री शिवराज सिंह चौहान को मध्य प्रदेश का दोबारा मुख्यमंत्री चुने जाने पर बधाई दी। अब सुनिए खबर विस्तार से। कांगड़ा जिला उपायुक्त कार्यालय द्वारा कोविड 19 महामारी को फैलने से रोकने की सराहनीय प्रयासों का समर्थन एवं उसके प्रति एकजुटता प्रकट करने हेतु केंद्रीय तिब्बती प्रशासन की ओर से जिला कोविड 19 राहत कोष में 3 लाख रुपए का योगदान दिया गया। Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay ने कांगड़ा उपायुक्त को एक पत्र लिखकर कहा है कि आपने न केवल कांगड़ा जिला में प्रभावी रूप से इस महामारी को फैलने से रोकने के लिए कार्य किया है, बल्कि कर्फ्यू के दौरान लोगों को आवश्यक घरेलू सामान तथा दवाई की निरंतर आपूर्ति सुनिश्चित की है। एक अन्य अवसर पर Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay के नेतृत्व में काशाग द्वारा भारत तथा विश्व भर में केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के पदाधिकारियों तथा धार्मिक एवं सामाजिक संस्थानों को कोरोना महामारी के संदर्भ में सरकार द्वारा चलाए जा रहे आपदा राहत कोष में योगदान देने की अपील की है। उन्होंने विशेषकर भारत में रह रहे तिब्बती समुदाय को केंद्र तथा राज्य सरकार द्वारा शुरू किए गए राहत कोष में समर्थन देने के लिए प्रोत्साहित किया है। इसी प्रकार भारत स्थित तिब्बती समुदाय के सेटलमेंट ऑफिस, तिब्बती मठ, गैर सरकारी संगठन इत्यादि कई धार्मिक व सामाजिक संस्थान प्रधानमंत्री तथा मुख्यमंत्री राहत कोष में समर्थन तथा योगदान दे रहे हैं।
केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay ने Tibetonline.TV के माध्यम से चीन के वुहान शहर से उत्पन्न कोरोना वायरस महामारी के संबंध में तिब्बती समुदाय को वर्तमान स्थिति के बारे में नवीनतम जानकारी प्रदान की। इस अवसर पर उन्होंने चार मुख्य बिंदुओं पर जानकारी दी। पहला, न्यूयॉर्क तथा भारत में रह रहे तिब्बतियों में कोरोना वायरस के संबंध में स्थिति। दूसरा, भारत में फंसे विदेशी तिब्बतियों के लिए विशेष सूचना। तीसरा, तिब्बत समर्थक समूह के लिए सुझाव और तालाबंदी के दौरान तिब्बती समुदाय के बुजुर्ग एवं युवा सदस्यों को शारीरिक तथा मानसिक कष्टों से निपटने की सलाह भी शामिल है। इस संकट के दौरान निस्वार्थ सेवा कर रहे सभी स्वास्थ्य कर्मियों के लिए प्रार्थना करने की उन्होंने तिब्बतियों से अपील की। उन्होंने केंद्रीय तिब्बती प्रशासन और तिब्बतियों की ओर से सभी स्वास्थ्य कर्मियों को इस संकट के दौरान योगदान के लिए आभार प्रकट किया।
To our friends uh, around the world, to all the Buddhist practitioners, generally to the people around the world, those who are suffering from um, the coronavirus which originated in Wuhan in China, I would like to say, you know, we feel we are with you. Please stay strong and uh, uh, take care of yourself. Uh, prevention is better than cure as far as this uh, virus is concerned. So take all the precautionary measures uh, issued by your respective governments and be careful and be safe and be strong. We will never forget your kindness and support for the Tibet and Tibetan people and uh, Tibetans around the world, as we always do. We wish you all the best and we pray that no one gets sick. And then if you do, uh, please do take care of yourself. And we just want to say thank you for all your support and uh, be strong and be careful. Thank you.
तिब्बती सूत्रों का कहना है कि चीनी शासन द्वारा तिब्बत की राजधानी ल्हासा में कोरोना वायरस महामारी के संदर्भ में लगाई गई प्रतिबंधों को हटाने से अब लोगों का सड़कों पर आना शुरू हो गया है, लेकिन चिंता बढ़ रही है क्योंकि इस महामारी का सबसे बुरा समय अभी भी खत्म नहीं हुआ है। तिब्बत के आधिकारिक तिब्बत डेली अखबार की रिपोर्ट अनुसार तिब्बत के राजधानी ल्हासा तथा कई क्षेत्रों के 214 मठ, मंदिर तथा अन्य धार्मिक स्थलों को खोला गया है। हालांकि आगंतुकों को फेस मास्क पहनना आवश्यक बनाया गया था। इसमें यह भी बताया गया है कि ल्हासा के स्कूलों, रेस्टोरेंट और दुकानों को फिर से खोला जाएगा। रेडियो फ्री एशिया को ल्हासा के निवासी तिब्बती ने बताया कि बाजार तथा अन्य कई व्यापार खोलने के कारण चीनी मुख्य भूमि से व्यापारी तथा कामगार तिब्बत में आ रहे हैं।
24 मार्च को चीन सरकार द्वारा आधिकारिक रूप से वुहान शहर से प्रतिबंध हटाया गया था। वुहान वो शहर है जहां कोरोना वायरस महामारी से संक्रमित लोगों की सबसे ज़्यादा मामले आया था और आज के समय ये पूरे विश्व में फैल रही है। आपको ये भी बता दें कि वहां के लोग अब चीन तथा तिब्बत के अलग-अलग क्षेत्रों में प्रवास कर रहे हैं, इसीलिए उन्हें इस वायरस का अभी के समय अधिक फैलने का ज़्यादा डर होता है। उन्होंने सचेत किया कि हमें ये नहीं मान लेना चाहिए कि कोरोना वायरस महामारी को नियंत्रित कर लिया गया है। तिब्बती समुदाय के लिए अब एक थोड़ी अच्छी खबर। रेडियो फ्री एशिया के ही अनुसार तिब्बत के गाबा क्षेत्र के तिब्बती दुकानदार सोनम थरके को चीन सरकार द्वारा 2015 में धार्मिक ध्वज पर परम पावन Dalai Lama जी का चित्र रखने के तथाकथित आरोप में गिरफ्तार किया गया था। हमारे लिए खुशी की बात है कि उन्हें 5 साल की कठोर सजा काटने के बाद हाल ही में उन्हें रिहा कर दिया गया है। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के 5 राष्ट्रीय की पैनल, जिन्हें सलाहकार समूह भी कहा जाता है, उसमें चीन को शामिल किए जाने से केंद्रीय तिब्बती प्रशासन को काफ़ी निराशा हुई है। उसकी दृष्टि में इससे चीन के प्रभाव और आक्रामकता में और वृद्धि हुई है। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के सूचना सचिव श्री छावांग ग्यालपो आर्या ने बताया कि यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि चीन को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद पैनल में शामिल किया गया है। हम बता दें कि चीन विश्व में मानवाधिकारों और धार्मिक आज़ादी के घोर उल्लंघन करने वाले देशों में शीर्ष स्थान पर है। विश्व के सबसे खराब मानवाधिकार देश के प्रतिनिधि को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पैनल में शामिल करके यह परिषद अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को गलत संदेश भेज रही है। इसीलिए संयुक्त राष्ट्र को मानवाधिकार परिषद पैनल में चीन को शामिल करने की निर्णय पर पुनः विचार करने चाहिए। इस संदर्भ में अमेरिकी सेनेट के 7 सांसदों ने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव श्री एंटोनियो गुटरेस को एक पत्र लिखकर जिनीवा स्थित चीनी मिशन के मंत्री श्री जियांग डुयन को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के सलाहकार समूह में शामिल करने पर गंभीर विरोध तथा निराशा प्रकट की। उन्होंने इस निर्णय को स्थगित करने की अपील की है।
गत 7 अप्रैल 2020 को केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay ने श्री शिवराज सिंह चौहान को मध्य प्रदेश का फिर से मुख्यमंत्री चुने जाने पर शुभकामनाएं दी। उन्होंने शुभकामना संदेश में भारत के प्रति एकजुटता प्रकट करते हुए कहा कि जब से चीन के वुहान शहर से कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की मामले आए हैं, तब से दुनिया के 200 से अधिक देशों में यह महामारी फैल चुकी है। ऐसे संकट के घड़ी में हम भारत के साथ इस महामारी की रोकथाम तथा फैलने से रोकने के प्रयासों में सहयोग प्रकट करते हैं। हमें विश्वास है कि ऐसे परिस्थिति में आपका दशकों का अनुभव तथा नेतृत्व मध्य प्रदेश की जनता के लिए प्रभावी सिद्ध होगी। साथ ही निर्वासित तिब्बती सांसद के अध्यक्ष श्री पेमा जुंगने ने भी तिब्बती सांसद की ओर से मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान को बधाई दी है। इसी के साथ आज का खबर यही समाप्त होता है। अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।